ऊँची बोली लगाने वाले लगाने वाले ठेकेदारों को ठेकेदारों को भू राजस्व वसूल वसूल करने का अधिकार, करने का अधिकार दिया गया, अधिकार दिया गया। ऊँची बोली लगाने वाले ठेकेदारों को भू राजस्व वसूल करने का अधिकार दिया गया। दूसरा पॉइंट, इसमें दूसरा, 1772 में वारन हेस्टिंग ने हेस्टिंग ने भू राजस्व प्रबंधन के लिए पंचवर्षीय पंचवर्षीय व्यवस्था पंचवर्षीय व्यवस्था लागू किया, पंचवर्षीय व्यवस्था लागू किया। 1772 में वारन हेस्टिंग ने भू राजस्व प्रबंधन के लिए पंचवर्षीय व्यवस्था लागू किया। तीसरा पॉइंट, तीसरा नोट कीजिए, तीसरा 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 है 1776 में 1776 में पंचवर्षीय योजना को, पंचवर्षीय व्यवस्था को रद्द करके रद्द करके एक वर्षीय व्यवस्था को लागू किया गया। एक वर्षीय व्यवस्था को व्यवस्था को लागू किया गया, लागू किया गया। एक वर्षीय व्यवस्था को लागू किया गया, एक वर्षीय व्यवस्था को लागू किया गया। ठीक है, अब हम लिखेंगे इस समय में, मतलब इस सारणी में इसका प्रभाव क्या रहा। अब लिखिए प्रभाव, अब लिखिए प्रभाव, अब लिखिए प्रभाव, प्रभाव।
सामने डैश, वारन हेस्टिंग कोई भी सुव्यवस्थित भूराजस्व पद्धति विकसित नहीं कर पाया, नहीं कर पाया, नहीं कर पाया। वारन हेस्टिंग कोई भी सुव्यवस्थित भूराजस्व पद्धति विकसित नहीं कर पाया। दूसरा पॉइंट, ठेकेदारों द्वारा किसानों का किसानों का अत्यधिक शोषण किया गया, अत्यधिक शोषण हुआ। ठेकेदारों द्वारा किसानों का अत्यधिक शोषण हुआ। किसानों द्वारा, सॉरी, ठेकेदारों द्वारा किसानों का अत्यधिक शोषण हुआ, अत्यधिक शोषण हुआ। ठीक है, यानी कि हम लोग अब अगला जो लेंगे, समय लेंगे, टाइम जो लेंगे, वह होगा 1786 टू 93। यानी बच्चों ये संतावन से पैंसठ हो गया, ये पैंसठ से बहत्तर हो गया। पहला स्टेज, स्टेज दूसरा, स्टेज तीसरा, बहत्तर से ये बहत्तर से छियासी हो गया, बहत्तर से छियासी, और चौथा हो गया छियासी से तिरानवे। यही है ना? यानी हम लोग इसको कर लिए, हम लोग इसको भी कर लिए, हम लोग इसको भी कर लिए, अब हम करेंगे इसको। इस काल में क्या हुआ? तो समय तो कम है, लेकिन फिर भी जो समय बचा है थोड़ा हम फोकस करते हैं। देखिए, इस काल में भारत में कंपनी का गवर्नर जनरल कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ब्रिटिश कंपनी का गवर्नर जनरल है।
और इसके द्वारा, हाँ, गवर्नर जनरल है और इंग्लैंड का यह एक जमींदार है। इसका पृष्ठभूमि यह है कि यह जमींदार परिवार से संबंधित है। इसका खानदान जो है इंग्लैंड में जमींदार है, खुद ही जमींदार है। तो जमींदार है तो इसको समझ है, लैंड रेवेन्यू के बारे में इसको समझ है। अब देखिए, कॉर्नवालिस का सबसे पहला उद्देश्य है कि भारत में एक सुसंगठित भू प्रबंधन, भू राजस्व का प्रबंधन, ऐसे लिखिए, भारत में एक भू राजस्व का प्रबंधन कैसे किया जाए, कैसे किया जाए, कैसे किया जाए। और इसके लिए कॉर्नवालिस ने सबसे पहला काम किया, एक समिति बनाया, एक समिति बनाया, एक समिति बनाया। किस लिए? टू डिस्कस, चर्चा करने के लिए। सबसे पहले एक समिति बनाया टू डिस्कस, चर्चा करने के लिए। किसका चर्चा? ऊपर लिखा हुआ है, एक समिति बनाया चर्चा करने के लिए। किसका चर्चा? To develop a well organised scientific systematic land revenue system को डेवलप करने के लिए एक समिति बनाया कि आपस में हम लोग विचार करेंगे और विचार करने के बाद हम लोग क्या बनाएँगे? एक सुसंगठित लैंड रेवेन्यू सिस्टम को बनाएँगे। अब देखिए, समय आपके पास, समय खत्म हो गया क्या? जरा बताएँगे। समय, टाइम, वी हैव टाइम और वी हैव नो टाइम? समय है क्या? हाँ जी, यस सर। कितना समय है भाई? समय कितना बचा है? मुनमुन, समय कितना बचा है?
टाइम खत्म हो गया, मुनमुन ने कहा टाइम खत्म हो गया। <laughs> कंप्लीट हो गया, कोई बात नहीं। चलिए प्रियंका ठीक है, चलो कोई बात नहीं है। आ, हम लोग जो है अगले दिन बात करेंगे। आ, हाँ बात तो सही है रोहित, एक घंटा पैंतीस मिनट ही क्लास चला है, कोई दिक्कत नहीं है, चलो हम लोग कल बात करते हैं, ठीक है ना। हाँ तो चलो हम लोग कल बात करते हैं बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। और हाँ हम लोग कल बात करते हैं, चलिए ठीक है, okay, thank you, God bless you, have nice day, thank you, thank you. Good morning बच्चों, गुड मॉर्निंग, जय हिंद, नमस्कार बच्चों। Priyanka good morning, Pawan Pandey good morning, Munmun जय हिंद, मोहित ज्योति गुड मॉर्निंग, नमस्ते, रोहित गुड मॉर्निंग, बच्चों, जितना जल्दी हो सके आप लोग जुड़िए, लाइव होइए, ताकि हम क्लास को शुरू कर सकें। उजाला गुड मॉर्निंग, ताकि हम लोग शुरू कर सकें, ठीक है? क्योंकि अपने पास समय बहुत कम रहता है और कम समय में, सुनील गुड मॉर्निंग, कम समय में हम लोग को बहुत कुछ पढ़ना होता है। पल्लवी गुड मॉर्निंग, ठीक है? तो कल के क्लास में हम लोग चर्चा कर रहे थे कि ब्रिटिश काल में विकसित होने वाले लैंड रेवेन्यू सिस्टम के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे थे कि ब्रिटिश काल में भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में किस तरह के लैंड रेवेन्यू सिस्टम को लागू किया गया था, ठीक है? और उसमें सबसे पहले हम चर्चा कर रहे थे अस्थाई बंदोबस्त के बारे में चर्चा कर रहे थे। अस्थाई बंदोबस्त के बारे में कल हम चर्चा कर रहे थे आप सभी से, ठीक है? अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे थे, यानी परमानेंट सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे थे, ठीक है? सारे बच्चे जुड़ गए? राइट डाउन, सारे बच्चे जुड़ गए? मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? बोर्ड पर जो मैं लिख रहा हूं आपको दिखाई दे रहा है? दो बातों को बताइए, मेरी आवाज सब तक आ रही है and whatever I write on the board आपको दिखाई दे रहा है? It's okay, ठीक है। देखिए, सबसे पहले ये जानिए आप कि जब कॉर्नवालिस आया था भारत में, जब कॉर्नवालिस भारत में आया था गवर्नर जनरल बनकर, गवर्नर जनरल बनकर 1786 टू 1793 उस समय तक ब्रिटिश कंपनी के पास कोई भी संस्थागत, कोई भी संस्थागत भू राजस्व पद्धति नहीं थी, नहीं थी। कॉर्नवालिस जब आया था उस समय भारत में ब्रिटिश कंपनी के पास कोई भी संस्थागत भू राजस्व पद्धति नहीं थी, जिसके बारे में मैं कल बता रहा था कि दीवानी अधिकार प्राप्त होने के समय से ही 1765 से लेकर और सत्रह सौ तिरानवे तक, 1765 से सत्रह सौ तिरानवे तक लगातार केवल प्रयोग हो रहा था, लगातार केवल प्रयोग हो रहा था। प्रयोग इसलिए हो रहा था ताकि एक संस्थागत, एक सिस्टमेटिक, एक वैज्ञानिक लैंड रेवेन्यू सिस्टम का विकास किया जा सके। पैंसठ से तिरानवे के बीच में केवल प्रयोग होता रहा, जिसके बारे में कल हमने चर्चा किया था। और उस प्रयोग का प्रतिफल यह हुआ, उस प्रयोग का परिणाम यह हुआ कि सबसे पहले भारत में लैंड रेवेन्यू सिस्टम को जन्म देने का श्रेय जिस व्यक्ति को दिया जाता है, he was Lord Cornwallis. वह था लॉर्ड कॉर्नवालिस। इसी व्यक्ति ने सबसे पहले भारत में, एक एक शब्द पर ध्यान दीजिएगा, एक एक शब्द बहुत महत्वपूर्ण है, सबसे पहले भारत में ब्रिटिश काल में लैंड रेवेन्यू सिस्टम को डेवलप करने का श्रेय दिया जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को।
और उसके बाद ही भारत के अन्य क्षेत्रों में अलग अलग लैंड रेवेन्यू सिस्टम को लागू किया गया। लेकिन सबसे पहले जो सिस्टम था, वह था अस्थाई बंदोबस्त, जो कि साइंटिफिक था उनके अनुसार। ध्यान दीजिएगा। तो आइए हम सबसे पहले आज चर्चा करते हैं कि जो अस्थाई बंदोबस्त है, उसका निर्माण कैसे हुआ, उसका पृष्ठभूमि क्या है। ध्यान दीजिएगा, ये चैप्टर इतना महत्वपूर्ण है, इतना महत्वपूर्ण है कि मेरे पास पेपर्स भी रखा हुआ है। ये देखिए, मैं साबूत के तौर पर आपको दिखा रहा हूँ। मेरे पास साक्ष्य है, साक्ष्य। ये देखिए, ये आपका optional का पेपर है, history optional, UPSC. Chapter का नाम है ब्रिटिश ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन का आर्थिक प्रभाव। आपके पास होगा तो आप भी देख सकते। और इसमें कुल पंद्रह क्वेश्चंस आए हैं। इस में कुल पंद्रह क्वेश्चंस आए हैं। किससे? लैंड रेवेन्यू से केवल पंद्रह। विगत वर्षों में यूपीएससी परीक्षा में भू राजस्व पद्धति से पूछे गए सवाल, पूछे गए प्रश्न, पूछे गए प्रश्न, ये है अस्थाई बंदोबस्त।
ये है रैयतवाड़ी एवं महालवाड़ी, एवं महलवाड़ी, और ये है तीनों पर आधारित, तीनों पर आधारित, तीनों पर आधारित। अब देखिए, अस्थाई बंदोबस्त से एक, दो, तीन, चार चार, पाँच पाँच पाँच। अस्थाई बंदोबस्त से पाँच बार सवाल आए हैं। इससे पाँच बार सवाल पूछे गए अस्थाई बंदोबस्त से। अब आइए रैयतवाड़ी से। रैयतवाड़ी से एक एक, दो दो बार सवाल आए हैं इससे। दो बार सवाल पूछे गए हैं रैयतवाड़ी से और महालवाड़ी से। और इसके बाद पाँच सात हो गया, आठ सवाल तीनों को मिलाकर पूछे गए। आठ सवाल तीनों को मिलाकर पूछे गए। पाँच अकेले अस्थाई बंदोबस्त से, दो रैयतवाड़ी महलवाड़ी से, और तीनों को मिलाकर के कुल आठ सवाल पूरे पंद्रह हो गए केवल लैंड रेवेन्यू सिस्टम से। तो आप इमेजिन कर सकते हैं यह अध्याय आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। और बाकी आपके पास होगा, आप देख लीजिएगा। उन सवालों का हम चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है, हम अलग से सवाल देंगे, ठीक है। देखिए ये भी जरूरी होता है, एनालिसिस होना चाहिए। जब तक एनालिसिस नहीं करेंगे ना, तब तक पता नहीं चलेगा कि यह अध्याय हमारे लिए महत्वपूर्ण है तो कितना महत्वपूर्ण है या महत्वपूर्ण नहीं है। ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
अब मैं पहला सवाल लेता हूँ कि अस्थाई जो बंदोबस्त है, इसका निर्माता कौन है? इसका निर्माता कौन है? सबसे पहला सवाल। दूसरा सवाल, कब इसका निर्माण कब हुआ? इसका विकास कब हुआ? तीसरा, कहाँ इसका विकास कहाँ हुआ? कहाँ कहाँ लागू किया गया? नेक्स्ट, इसका उद्देश्य क्या है? इसका क्या उद्देश्य है? ठीक, उद्देश्य में दो भाग। पहला पहला है यथार्थ, पहला है सरकारी सरकारी दावा सरकारी दावा, यानी सरकार क्या कह रही है। और दूसरा है यथार्थ, और दूसरा है यथार्थ। इसके बाद अगला सवाल है, इस पद्धति के पीछे विचारधारा क्या है? इस पद्धति के पीछे विचारधारा क्या है? विचारधारा में सबसे पहला प्रकृतिवादी, पहला प्रकृतिवादी। दूसरा दूसरा है परंपरावादी, दूसरा है परंपरावादी। तीसरा है व्यवहारिक, तीसरा है व्यवहारिक। और चौथा है कि सच्चाई क्या है, चौथा हम लेंगे सच्चाई क्या है। ये तीनों से अलग होगा, ये तीनों से अलग होगा। यानी विचारधारा में आप सच्चाई नहीं लिखेंगे, केवल तीन लिखेंगे, प्रकृतिवादी, परंपरावादी, व्यवहारिक। और जब तीनों का एनालिसिस करेंगे वहाँ पर आप लिखेंगे सच्चाई क्या है, यथार्थ क्या है। ये रहा आइडियोलॉजी और ये रहा सच्चाई। तो सच्चाई आपके पेन से लिखा जाएगा और ये तीनों जो है इतिहासकारों के पेन से लिखा जाएगा। इसमें दो पेन यूज़ होगा। पेन का मतलब आप ये मत समझ लीजिएगा कि परीक्षा में दो पेन। पेन का मतलब ये कि एक पेन जो होगा वह इतिहासकारों का होगा कि वे लोग क्या कहते हैं, और एक आपका होगा मुनमुन कि आप क्या कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, उसको कहते हैं एनालिसिस। एनालिसिस यानी समीक्षा करना, यानी विश्लेषण करना, है ना। इसके बाद इस पद्धति की विशेषताएँ क्या है, इस पद्धति की विशेषताएँ क्या है, और इसके बाद इसका प्रभाव क्या है, इसका प्रभाव क्या है। प्रभाव में तीन लोग। पहला, सरकार को क्या मिला, दूसरा, जमींदार को क्या मिला, और तीसरा, किसान को क्या मिला। प्रभाव में तीन, सरकार को क्या मिला, दूसरा, जमींदार को क्या मिला, और तीसरा, किसान को क्या मिला। और इसके बाद अंत में हम लोग कुछ सवाल देखेंगे। अंत में हम यहाँ से कुछ आपको प्रश्न बताएँगे, कुछ सवाल बताएँगे, ठीक है। तो इस अध्याय में इतने बिंदुओं पर हम लोग को चर्चा करना है। और आपने देख लिया कि यह चैप्टर आईएएस परीक्षा के लिए कितना महत्वपूर्ण है। चाहे आईएएस की परीक्षा हो, चाहे यूपी पीसीएस की परीक्षा हो, चाहे जेपीएससी हो, चाहे बीपीएससी हो, उन सभी परीक्षाओं के लिए यह महत्वपूर्ण है। अंतर थोड़ा इतना ही है कि इंडिया का सबसे बड़ा एग्ज़ाम जो होता है वो आईएएस होता है। आईएएस से बड़ा इंडिया में कोई पद है ही नहीं। आईएएस से बड़ा पद होता है मंत्री, गवर्नर, उससे नीचे कोई पद आईएएस के टक्कर का नहीं होता है। ध्यान दीजिएगा, है ना? बहुत बड़ा चीज़ होता है आईएएस, देश चलाता है, देश देश चलाता है, बहुत बड़ी खोपड़ी होती है उनकी, जो लिख देगा देश चलता है। हाँ, मुनमुन ने लिखा पीएम, सीएम और डीएम। आप देखते हैं देहात में लोग क्या कहते हैं? देहात में जब किसी से लड़ाई होती है तो क्या कहता है? डीएम हो क्या तुम? कोई सीएम नहीं कहता है, डीएम हो क्या? <laughs> इसका मतलब कि डीएम बड़ा पद होता है, ध्यान देना, ठीक है। और देखो, किस्मत वालों को मिलती है, किस्मत वालों को, सबको नसीब नहीं होती है भाई। कितना भी मेहनत कर लो, ऊपर वाला खुश नहीं है तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी मेहनत करो, क्योंकि हम सब ऊपर वाला जो खुदा है ना, उसका हम लोग बंदे हैं, उसका पुत्र है। तो देखता है कि मेरा कौन सा बच्चा मेहनती है, उसको ही डीएम बनाता है। ध्यान देना। अब देखिए, तो आइए हम सबसे पहले विचार करते हैं, राइट। सबसे पहले बेसिक सवाल जो सबको मालूम है, पहला मेरा बेसिक सवाल है, इट्स क्रिएटर, इट्स क्रिएटर, इसका निर्माणकर्ता कौन है, इसका सृजनकर्ता कौन है, इसका रचना करना वा, करने वाला कौन है। ज्योति, आपने कर्नवालिस तो लिखा है, लेकिन उसका स्पेलिंग गलत है बच्चा। ज्योति बेटा, उसका स्पेलिंग गलत है, वो सी से होता है, नॉट के, सी। ओके, ध्यान रखना। कोई बात नहीं, जल्दीबाजी में हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है, राइट। ज्योति, ये तुम्हारा आदत बहुत अच्छा है, I like this. कारण कि तुम्हारे अंदर साहस तो है, कितना तो डरे रहते हैं, बोलना ही नहीं है, चुप हो जाओ, नहीं बोलना है, गलत हो जाएगा। तुम कम से कम साहसी तो हो, गलत हो सही हो, स्पीक विदाउट एनी सस्पेंस, बोलेंगे हम, डरेंगे नहीं। Very good, I am proud of you. देखिए, निर्माता, निर्माता लॉर्ड कॉर्नवालिस है। इसका निर्माता कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस।
लॉर्ड कॉर्नवालिस है। उसके नीचे समय भी दिया है 1786 टू 1793 ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि कॉर्नवालिस है कौन? उसका उत्तर है कि वह इंग्लैंड का कुलीन कुलीन वर्ग का एक जमींदार है। Who was Cornwallis? उत्तर, इंग्लैंड का एक कुलीन वर्ग का, कुलीन का मतलब होता है उच्च वर्ग, इंग्लैंड का कुलीन वर्ग का एक जमींदार है, जमींदार है जो ध्यान से मेरी बातों को भी सुनना है, बोर्ड को भी देखना है, क्योंकि मेरा कोशिश रहता है कि अधिकांश बातों को हम लोग बोर्ड पर लिख दें। आपको लगता होगा कि हम बोर्ड पर क्यों लिखते हैं, उसका कारण है, देखो, चूँकि ये क्लास ऑफलाइन नहीं है, ये क्लास ऑनलाइन है, तो ऑनलाइन क्लास में प्रॉब्लम क्या होती है कि कभी-कभी कुछ हम बोले और उसको आप सुन नहीं पाए, वो निकल गया, लेकिन जो हम लिख देंगे तो आप भी लिख लोगे, जब आप भी लिख लोगे तो कुछ भी आपका छूटेगा नहीं, इसीलिए मैं अधिक लिखता हूं, ध्यान दीजिएगा। पढ़िए, कॉर्नवालिस इंग्लैंड का कुलीन वर्ग का एक जमींदार है जो 1786 में भारत में ब्रिटिश कंपनी का गवर्नर जनरल बनकर आया था और उसके द्वारा ही भारत में अस्थाई बंदोबस्त या जमींदारी पद्धति या इस्तमरारी पद्धति, जमींदारी पद्धति या इस्तमरारी, इस्तमरारी पद्धति का प्रतिपादन किया गया। इसका तीन नाम है, अस्थाई बंदोबस्त, जमींदारी पद्धति और इस्तमरारी पद्धति। ठीक है, अब देखिए कब और कहां।
कब और कहाँ? तो ध्यान देना बच्चों, जब इस अध्याय से संबंधित कोई प्रश्न परीक्षा में आएगा तो आप क्या करोगे कि अपने उत्तर पुस्तिका में, मान लो ये आपका उत्तर पुस्तिका हो गया, ये मान लो आपका आंसर शीट हो गया, ये क्या है? आपका आंसर शीट है, आपका उत्तर पुस्तिका है, ये कॉपी हो गया। अब इसमें आपको इस प्रश्न को लिखना है, तो क्या करोगे कि साइड में यहाँ पर, यहाँ साइड में भारत का मैप बना दोगे। साइड में क्या किया, भारत का मैप बना दिया और फिर लिखना शुरू किया, यहाँ यहाँ ऐसे ऐसे, ये मैप यहाँ बना हुआ है, ऊपर भी लिखोगे यहाँ पर, यहाँ पर, और यहाँ छोड़ दोगे, यहाँ छोड़ दोगे ऐसे, और फिर यहाँ से फिर ऐसे लिखना शुरू करो। ये साइड में मैप पड़ा हुआ है, ध्यान देना, ये काम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मैं जो भी बताता हूँ वो इसलिए बताता हूँ ताकि आपको एक डेढ़ नंबर ऐसे मिल जाए। तो मैप बना दिया और मैप बना करके इसमें लोकेट करोगे कि ये उड़ीसा, बंगाल और बिहार, बिहार, बंगाल, उड़ीसा में लागू किया गया। इसका क्षेत्र लोकेट करोगे और लोकेट करके यहाँ ऐसे लिखोगे नाइनटी, नाइनटीन परसेंट, उन्नीस प्रतिशत भाग पूरे भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का 19% भाग पर यह लागू किया गया। बिहार, बंगाल, उड़ीसा तथा बनारस तथा मद्रास के कुछ भागों में, नोट कर लो। इसका क्षेत्र क्या है? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस तथा मद्रास के कुछ क्षेत्रों में, मद्रास के कुछ क्षेत्रों में।
ये इसका क्षेत्र है, यानी अस्थाई बंदोबस्त को भारत के 19% भागों में लागू किया गया, जो कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस तथा मद्रास के कुछ क्षेत्र। यहां तक हो गया। अब अगला सवाल, इसका समय क्या है? इसका क्या समय है? कहोगे कि 1790 में, 1790 में इसे, 1790 में इसे प्रायोगिक, प्रायोगिक तौर पर लागू किया गया, लागू किया गया। 1790 में इसे प्रायोगिक तौर पर लागू किया गया और तिरानवे में इसे और 1793 में इसे अस्थाई बना दिया गया, अस्थाई बना दिया गया। तीन साल के बाद इसे अस्थाई बना दिया गया। ठीक है, 1790 में इसे प्रायोगिक तौर पर लागू किया गया और तीन वर्षों के पश्चात इसे अस्थाई में तब्दील कर दिया गया या इसे बना दिया गया। इतना बेसिक चीजें क्लियर होगी। इसको जानना बेहद महत्वपूर्ण था। हालांकि ये बेसिक है फिर भी जरूरी है, क्योंकि एक सामान्य समझ के लिए यह जरूरी होता है कि हम हो जाए। इसका क्या उद्देश्य है? इसका क्या उद्देश्य है? इसका क्या उद्देश्य है? अस्थायी बंदोबस्त का क्या उद्देश्य है? इसका पहला उद्देश्य है कि सरकार को, सरकार को भूमि से प्राप्त होने वाला, सरकार को भूमि से प्राप्त होने वाले आय निश्चित, नियमित तथा निर्धारित हो जाए, निर्धारित हो जाए। इसका पहला उद्देश्य है कि सरकार को भूमि से प्राप्त होने वाला आय निश्चित, नियमित तथा निर्धारित हो जाए, निर्धारित हो जाए। यह इसका पहला उद्देश्य है। ठीक है। दूसरा उद्देश्य, ये बारात वाले तो परेशान कर दिए हैं, इतना बजा बजाते हैं कि डिस्टर्ब कर देते हैं। ठीक है, राइट। इसका दूसरा उद्देश्य, इसका दूसरा उद्देश्य है कि भारत में कृषि के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में क्रांति लाना, क्रांति लाना तथा कृषि एवं कृषक दोनों के, दोनों के स्थिति में गुणात्मक परिवर्तन करना, गुणात्मक परिवर्तन करना। इसका दूसरा उद्देश्य है कि भारत में कृषि के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में क्रांति लाना तथा कृषि एवं कृषक दोनों के स्थिति में गुणात्मक परिवर्तन करना, गुणात्मक परिवर्तन करना, ये सरकार की दावा है। सरकार ऐसा कहती है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ऐसा कहता है, ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ऐसा कहता है। अब हम देखेंगे यथार्थ क्या है। ये तो लॉर्ड कॉर्नवालिस कहता है, ये तो ब्रिटिश कंपनी कहती है, लेकिन वास्तविकता क्या है, सच्चाई क्या है, यथार्थ क्या है? लिखिए नीचे यथार्थ, नीचे लिखिए यथार्थ। ब्रिटिश कंपनी, ब्रिटिश कंपनी अस्थाई बंदोबस्त के जरिए अपनी साम्राज्यवादी हितों की ब्रिटिश कंपनी अस्थाई बंदोबस्त के जरिए अपनी साम्राज्यवादी हितों की सुरक्षा करने के उद्देश्य से प्रेरित, के उद्देश्य से प्रेरित थी, के उद्देश्य से प्रेरित थी। यह यथार्थ है। यह क्या है? यथार्थ है। ब्रिटिश कंपनी अस्थाई बंदोबस्त के जरिए अपनी साम्राज्यवादी हितों की सुरक्षा करने के उद्देश्य से प्रेरित थी। क्रांति उन्नति लाना उसका उद्देश्य नहीं था। क्रांति लाना, कृषक के दशा में सुधार करना, कृषि में सुधार करना, ये सब बकवास की बातें, इसका कोई औचित्य नहीं। वो लगेगा, मिलेगा आपको जब हम प्रभाव के बारे में पढ़ेंगे।
यानी यहीं पर यथार्थ लिख करके आपको उस उद्देश्य को रिफ्यूट कर देना है, उसे खारिज कर देना है। ध्यान दीजिएगा। अब आइए विचारधारा, अब आइए विचारधारा कि अस्थाई बंदोबस्त के पीछे क्या-क्या विचारधारा है, आइडियोलॉजी क्या है, इसके पीछे क्या विचारधारा है, समझिए। विचारधारा में सबसे पहले हम लेते हैं प्रकृतिवादी विचारधारा। प्रकृतिवादी विचारधारा, प्रकृतिवादी विचारधारा, ये सबसे पहला हम लोग का पॉइंट होगा विचारधारा, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं फिजियोक्रेटिक थ्योरी। फिजियोक्रेटिक थ्योरी कहते हैं इसे। अंग्रेजी भाषा में वी कॉल फिजियोक्रेटिक थ्योरी। प्रकृतिवादी को अंग्रेजी में हम कहते हैं फिजियोक्रेटिक थ्योरी कहते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है, समझिए बात। देखिए, प्रकृतिवादी विचारधारा, ठीक है। पहला सवाल है ये क्या है, व्हाट इज दिस, ये क्या है, कहां पर, कहां पर, कब, क्या कहता है, क्या कहता है, क्या कहता है। यानी सबसे पहले हम समझेंगे कि यह जो आइडियोलॉजी है प्रकृतिवादी, इसको समझेंगे और फिर जाकर के इसको हम अस्थाई बंदोबस्त पर आरोपित करेंगे, यानी कि वहां लाएंगे। समझिए बात। यह विचारधारा एक पूंजीवादी विचारधारा है, यह एक पूंजीवादी विचारधारा है।
यह एक पूंजीवादी विचारधारा है। दूसरा, कहाँ पर? फ्रांस में। फ्रांस में लोकप्रिय, फ्रांस में लोकप्रिय, कहाँ पर? फ्रांस में लोकप्रिय। कब? प्रबोधन के समय में, प्रबोधन के समय में, यानी 17 और 18 सेंचुरी में, यानी 17 और 18 सेंचुरी में जब यूरोप में प्रबोधन हो रहा था उस समय यह प्रचलित होता है। ठीक है, अब है ये कहता क्या है, ये क्या कहता है? ये कहता है कि मान लो ये जमीन है, suppose this is land, suppose this is a land, ये जमीन है, या मान लो ये फैक्ट्री है, या मान लो ये फैक्ट्री है, ये फैक्ट्री है। क्या कहता है? ये कहता है कि इस जमीन में उत्पादन कैसे बढ़ेगा, उत्पादन कैसे बढ़ेगा, इस जमीन में उत्पादन कैसे बढ़ेगा। तो ये कहता है उत्पादन तब बढ़ेगा जब इसमें निवेश होगा, उत्पादन तब बढ़ेगा जब इसमें निवेश होगा। निवेश कब होगा? जब पूंजी का संचय होगा। निवेश तब होगा जब पूंजी का संचय होगा। जब पूंजी का संचय कब होगा? पूंजी का संचय कब होगा? जब व्यापार वाणिज्य, उद्योग, कृषि, इन सब में विकास होगा। कृषि में, उद्योग में, व्यापार में जब विकास होगा तो पूंजी आएगा, धन आएगा। जब पूंजी आएगा तो संचय होगा। जब संचय होगा तो निवेश होगा। जब निवेश होगा तो उत्पादन बढ़ेगा। जब उत्पादन बढ़ेगा तो कृषि में आ जाएगी क्रांति। तो कृषि में आ जाएगी क्रांति। For example in India there was a green revolution in 1960s in 1960s 1960 के दशक में पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में आया था हरित क्रांति। ये कहता है कौन? यह कहता है प्रकृतिवादी सिद्धांत कहता है। इसका मान्यता यही है। अब आगे क्या कहता है? आगे कहता है कि अब इस भूमि में क्रांति कौन ला सकता है? इस भूमि में क्रांति कौन ला सकता है? इस भूमि में क्रांति कौन ला सकता है? क्रांति को जन्म कौन दे सकता है? एक है जमींदार और दूसरा है किसान। यह सिद्धांत कहता है कि ज़मीन पर दो ही लोग काम करते हैं। ज़मीन का संबंध दो ही लोगों से होता है। एक तो किसान से होता है और एक उस ज़मीन का मालिक जमींदार से होता है। तो प्रकृतिवादी विचारधारा कहता है कि अब यह देखना है कि दोनों में से कौन निवेश कर सकता है जो क्रांति ला सके। यह विचारधारा कहता है कि किसान के पास उतना पैसा नहीं है, किसान के पास उतना संचय नहीं है, उसके पास पूंजी नहीं जो निवेश कर सके, और बिना निवेश के क्रांति होगा नहीं। तो यह विचारधारा कहता है कि हमें उस व्यक्ति को या उस वर्ग को ज़मीन पर मलिकाना हक मलिकाना हक यानी निजी स्वामित्व, यानी निजी स्वामित्व दे देना चाहिए जो उसमें निवेश कर सके और वह जमींदार हो सकता है, क्योंकि उसके पास संपत्ति है और वह अपने संपत्ति को भूमि में निवेश कर सकता है और निवेश करके क्रांति ला सकता है। लेकिन वह तब तक निवेश नहीं करेगा जब तक कि उसे यह मालूम न हो जाए कि उस ज़मीन पर उसका स्वामित्व है। विदाउट his ownership समझिए, यह विचारधारा कहता है कि without private ownership no zamindar could desire to invest their capital in a particular land. कोई भी आदमी जब तक संपत्ति पर निजी स्वामित्व नहीं हो, अपना पैसा नहीं लगाएगा। It was said by what? प्रकृतिवादी विचारधारा। यह विचारधारा जो है, कहता है प्रकृतिवादी। आगे सुनिए, चूँकि कॉर्नवालिस वाज ए लैंडलॉर्ड, चूँकि कॉर्नवालिस स्वयं जो है इंग्लैंड का जमींदार था, नंबर वन पॉइंट। चूँकि कॉर्नवालिस स्वयं ही इंग्लैंड का जमींदार था, वह किसान नहीं था, वह जमींदार था। कॉर्नवालिस जो है वह इंग्लैंड का एक जमींदार था। He was himself a zamindar of England. वो इंग्लैंड का जमींदार था और उसने ये भी देखा था कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति से पहले, औद्योगिक क्रांति से पहले कृषि क्रांति आई थी। कॉर्नवालिस ने यह भी देखा था कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति से पहले कृषि में क्रांति आई थी और यही कृषि में क्रांति ने इस क्रांति को पैदा किया। इसके बगैर ये पैदा नहीं होता। वेरी सिंपल, आप सोचो कि जब तक हम कॉटन की खेती नहीं करेंगे, जब तक हम कॉटन की खेती नहीं करेंगे, जब तक हम इंडिगो की खेती नहीं करेंगे, इंडिगो, तो सोचो कि बिना कॉटन के कपड़ा उद्योग कहाँ से आएँगे और बिना इंडिगो के कपड़ों को हम रंगाई कैसे करेंगे, हम रंग कहाँ से लाएँगे।
तो इंग्लैंड में जो औद्योगिक क्रांति हुई, उसके पहले वहाँ कृषि में क्रांति हुई। और जिसने इंग्लैंड में होने वाली औद्योगिक क्रांति को उर्वर ज़मीन प्रदान किया। और इस कृषि क्रांति में कॉर्नवालिस ने अनुभव किया था कि इंग्लैंड के जमींदारों की सबसे बड़ी भूमिका थी। इस बात को ध्यान रखना। इंग्लैंड के जमींदार जो है, वहाँ कृषि में क्रांति जो हुआ था, उसमें उनका विशेष योगदान था। और यही कारण है कि कॉर्नवालिस, इतिहासकार कहते हैं कि कॉर्नवालिस इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति से पहले होने वाली कृषि क्रांति से प्रभावित होकर और उसमें जमींदारों की भूमिका को देखते हुए तय किया कि इंडिया में भी हम क्यों नहीं जमींदारों को भूमि का मालिक बना दे। This is all about यही कहानी है। यही कहानी है। ध्यान दीजिएगा। ठीक है? It's okay okay, यही कहानी है बच्चों। इसी को आपको लिखना है। राइट ओके तो इससे काम हो जाएगा। लिखवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जल्दी बोलिए। नो सर ठीक है। और कोई जल्दी जल्दी जल्दी। No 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 ठीक है no okay right okay thank you हो जाएगा। वेरी गुड वेरी गुड ठीक है, लिख लेंगे। वेरी गुड तो ध्यान रखना, रितु, पल्लवी प्रिया, सब ध्यान रखना। अभी क्लास खत्म होगा, उसी समय लिख लेना, बाद में भूल जाओगे, ध्यान रखना। अभी क्लास खत्म होगा, उसी समय लिख लेना, ठीक है? आप देखो, अब यहाँ पर हम लोग का अगला सवाल है, हम लोग का अगला सवाल है कि reality reality of the so called physiocratic theory physiocratic theory. अगला हेडिंग है, यानी तथाकथित तथाकथित प्रकृतिवादी विचारधारा का सच, तथाकथित प्रकृतिवादी विचारधारा का सच, उसका सच क्या है, उसका ट्रुथ क्या है, रियलिटी क्या है। ठीक, देखिए, जो राष्ट्रवादी लेखक हैं, जो राष्ट्रवादी लेखक हैं, उनका कहना है कि विचारधारा तो सही है, विचारधारा तो अच्छा है, सकारात्मक है, विचारधारा तो अच्छा है, सकारात्मक है, राष्ट्रवादी लेखक कहते हैं। लेकिन आगे क्या बोलते हैं वो? आगे लिखते हैं कि अच्छा तो है और सकारात्मक भी है, लेकिन, लेकिन वास्तविकता कुछ और है, कुछ और है, लेकिन वास्तविकता कुछ और है। क्या है भाई? नंबर वन, पहला, किसानों से, किसानों से उनके, किसानों से उनके पुश्तैनी, पुश्तैनी अधिकारों को छीनकर, को छीनकर किसानों से उनके, किसानों से उनके पुश्तैनी अधिकारों को छीनकर, पुश्तैनी अधिकारों को छीनकर एक ऐसे वर्ग को दे दिया गया, एक ऐसे वर्ग को दे दिया गया अर्थात जमींदार अर्थात जमींदार जो भूमि का मालिक था ही नहीं, जो उस भूमि का मालिक था ही नहीं, जो उस भूमि का मालिक था ही नहीं, जो इस, जो उस भूमि का मालिक था ही नहीं, जो उस भूमि का मालिक था ही नहीं। दूसरा पॉइंट, उसी में दूसरा, जब सरकार किसानों से किसानों से उनके उपज का, उनके उपज का 89 परसेंट 89 परसेंट स्वयं लेती है, स्वयं लेती है, 11 परसेंट जमींदारों के लिए छोड़ती है, जमींदारों के लिए छोड़ती है, तो क्रांति कहाँ से आएगी? क्रांति कहाँ से आएगी? तो क्रांति कहाँ से आएगी? तो क्रांति कहाँ से आएगी? तो क्रांति कहाँ से आएगी? मेरी बात समझिए बातों को। मेरा पहला पॉइंट था, ये ज़मीन है, ये लैंड है, दोनों काम साथ साथ होगा, समझना और लिखना दोनों साथ साथ। ये लैंड है और यहाँ का जो मालिक है वह श्याम है, यहाँ का मालिक श्याम है, ये श्याम की ज़मीन है। और हजारीबाग सेंटर का मुनमुन है, मुनमुन ये बच्चा हजारीबाग सेंटर का है और ये ब्रिटिश सरकार है और ये ब्रिटिश सरकार है, ब्रिटिश गवर्नमेंट है। और मुनमुन क्या है? जमींदार है। और श्याम क्या है? किसान है।
तो ब्रिटिश सरकार ने क्या किया? इस ज़मीन का ओनरशिप, इस ज़मीन का ओनरशिप का हिंदी होता है स्वामित्व। सरकार ने क्या किया कि श्याम से छीन लिया और मुनमुन को दे दिया कि मुनमुन, इस ज़मीन का मालिक तुम हो। मेरे नज़र में, ध्यान देना, सरकार के नज़र में मुनमुन जो है इस ज़मीन का मालिक है और मुनमुन से हमने सेटलमेंट किया है, बंदोबस्त किया है। हम श्याम को नहीं जानते हैं, हम मुनमुन को जानते हैं। Who said? सरकार। और मुनमुन से कहा कि तुम्हें 89 परसेंट श्याम से वसूल करके हमें देना है और पुरस्कार के रूप में 11 परसेंट तुम्हारा हुआ। अब श्याम को तुम क्या करोगे वो श्याम जाने, वो श्याम तुम्हें कहाँ से देगा और देने के बाद क्या खाएगा वो श्याम जाने, वो मेरा कोई समस्या नहीं। I know you, you have to collect 89% for me and rest 11% for you. ठीक है, <laughs> राइट। तो सबसे पहला प्रॉब्लम तो यही है जो आपने पॉइंट में लिखा है कि ब्रिटिश सरकार ने किसानों से उनके पुश्तैनी, पुश्तैनी जानते हो? पुश्तैनी का मतलब होता है हमारे पूर्वज। पुश्तैनी का मतलब होता है हमारे पूर्वज, हमारे फोर फादर्स। पहला पॉइंट आपने लिखा कि ब्रिटिश सरकार ने, हाँ दादा, ब्रिटिश सरकार ने, ध्यान देना बच्चों, ब्रिटिश सरकार ने किसानों से उनके पुश्तैनी अधिकार को छीन लिया और एक ऐसे व्यक्ति को दिया जो कभी इस ज़मीन का मालिक था ही नहीं। नंबर वन पॉइंट। दूसरा आपने क्या लिखा? दूसरा आपने लिखा कि जब सरकार किसानों से उनके उपज का 89 परसेंट स्वयं लेती है और 11 परसेंट जमींदारों के लिए छोड़ती है तो क्रांति कहाँ से आएगा? ये क्रांति कहाँ से आएगा भैया? क्रांति के लिए पूंजी चाहिए। देखो, क्रांति के लिए निवेश चाहिए, क्रांति के लिए निवेश चाहिए और निवेश के लिए पूंजी चाहिए और पूंजी के लिए बचत चाहिए। बचत, अब तुम बताओ बचत कहाँ से होगा? जो मेरे घर में अनाज आया, उस अनाज में 89 89 सरकार ने ले लिया, 11 जमींदार ने ले लिया, तो मेरे पास बचा कहाँ? ये आपका दूसरा पॉइंट है। अब तीसरा लिखिए, तीसरा पॉइंट, तीसरा। तीसरा लिखिए, तीसरा, जब क्रांति करने वाला वर्ग, जब क्रांति करने वाला वर्ग स्वयं भूमि से दूर हो, भूमि से दूर हो, ब्रैकेट में absentee, absentee landlord, absentee landlord, तो क्रांति को प्रोत्साहन कौन देगा? कौन देगा? ये आपका तीसरा पॉइंट है। जब क्रांति करने वाला वर्ग स्वयं भूमि से दूर हो, एब्सेंटी लैंडलॉर्ड, तो क्रांति को प्रोत्साहन कौन देगा? तो क्रांति को प्रोत्साहन कौन देगा? तो क्रांति को प्रोत्साहन कौन देगा? बच्चों ध्यान रखना, इस पॉइंट को थोड़ा हम समझाते हैं। देखो, मान लो यह दिल्ली है, दिल्ली है, ठीक, और यहाँ पर एक गाँव है, ये गाँव है, और गाँव कहाँ का है? ये गाँव यूपी का गाँव है। ये गाँव मान लो मेरठ में है, मेरठ में गाँव है कोई, ठीक है, राइट। अब देखो क्या होता है, ऐसे समझाते हैं। ये दिल्ली है और यहाँ पर मेरठ में एक गाँव है, मेरठ में गाँव है। यहाँ की जो भूमि है मेरठ की, इस गाँव की जो भूमि है उसका जमींदार मान लो ए है, ए उसका जमींदार है। ए कहाँ रहता है? दिल्ली में रहता है। ए जमींदार है इस गाँव का और वह दिल्ली में रहता है, यहाँ रहता है ए। अब इस जमीन का देखभाल कैसे करता है? उसने कहा बी से, बी ने कहा सी से, सी ने कहा डी से और डी ने कहा ई से। और यहाँ किसान बैठा है, ये किसान है, यानी जो जमींदार है मुख्य, जिसके साथ सरकार ने सेटलमेंट किया है, वह कभी गाँव में नहीं आता है, वो रहता है दिल्ली में। उसने अपना एजेंट, उसने अपना एजेंट बी को यह अधिकार दे दिया है कि सुनो भाई, ये क्षेत्र का जमींदार मैं हूँ और मैं तुमको काम देता हूँ, इस क्षेत्र से तुम लैंड रेवेन्यू की वसूली करके हमें दोगे, उसके एवज में हम तुमको कुछ देंगे। अब देखिए, जो बी है उसका एजेंट सी है। बी ने सी से कहा कि सुनो भाई, उस क्षेत्र का जमींदारी का जो ठेका है मेरे पास है, तुमको हम कुछ देंगे। सी ने कहा डी से, डी ने कहा ई से, ठीक है। और यहाँ है सरकार, ये ब्रिटिश सरकार है।
यानी आप सोच सकते हो कि ब्रिटिश सरकार से किसान के बीच में कितने लोग हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। यानी सरकार तथा किसान के बीच जो मध्यस्थ वर्ग है, जो मध्यस्थ वर्ग है, उनकी कुल संख्या कितना हो गया? पाँच। उनकी कुल संख्या कितना हो गया? पाँच। और ये पाँचों का भार, इन पाँचों का वेट किसके ऊपर है? किसान के ऊपर। इन पाँचों का भार कौन सहता है? किसान सहता है। तो सोचो, अकाल आएगा तो कौन मरेगा? किसान मरेगा। किसान विद्रोह क्यों हुआ? यही कारण है। गांधी के आंदोलन में किसान भाग क्यों लिया? यही कारण है। चंपारण यही कारण है, पबना यही कारण है, नील यही कारण है, खेड़ा यही कारण है, बारदोली यही कारण है। वो तो बाद में पढ़ने को मिलेगा, पहले समझिए बात को। इस सिस्टम को कहा जाता है, देखो, उपसामंतीकरण कहते हैं इसे, कहते हैं उप सामंतीकरण, इसको कहते हैं उप सामंतीकरण। अंग्रेजी में सब फ्यूडलिज्म, सब फ्यूडलिज्म अंग्रेजी में कहते हैं सब फ्यूडलिज्म, और हिंदी में कहते हैं उपसामंतीकरण। बस एक मिनट मुझे समय दो, एक मिनट। उप का मतलब होता है आधा। अब देखो सामंतीकरण, ये मेन सामंत है, ये जो है वो मुख्य सामंत है, उसके नीचे ये उप हो गया, उसके नीचे ये उप हो गया, उसके नीचे ये उप हो गया, उसके नीचे ये उप हो गया। इसको कहते हैं उपसामंतीकरण। और ध्यान रखना, ई से लेकर ई, ई से लेकर के और ए तक, ये सबके सब शहरों में रहते हैं। मान लो ये ए है, धनी है, तो ये कहाँ रहेगा? ये साउथ दिल्ली में रहेगा, आलिशान बंगला में रहेगा। जो ई है वो कहाँ रहेगा? दिल्ली में नहीं रहेगा, ये मेरठ में रहेगा, कोई छोटा मोटा कमरा लेकर के वहाँ रहेगा, है ना। टीवी लगा करके आराम से देख रहा है, क्रिकेट का मैच देख रहा है, <laughs> ठीक है। ये भी गाँव में नहीं रहेगा, ये भी जो है मेरठ में रहेगा, अपना टीवी लगा लिया, सोफा लगा लिया, आराम से खा रहा पी रहा, आराम से बैठा है, ठीक है। अपना निकाला फटफटिया, गाँव में गया, तसली करके लाया, पैसा दे दिया, ठीक है। तो ये चीजें होती है, ठीक है।
देखो, मैंने कहा फटफटिया फटफटिया का मतलब होता है <laughs> बाइक बाइक, ठीक है ना? डोंट टेक इट अदरवाइज कुछ ऐसे शब्द हैं जो यूज़ करना पड़ता है और कोई बड़ी चीज़ नहीं है। प्रियंका, तुम सोचो, मान लो तुम चंडीगढ़ का रहने वाली हो, राइट? और तुम्हें बिहार काडर मिल गया, तुम्हें बिहार में नौकरी मिल गई, आईएएस बनकर चली गई, आईएएस ऑफिसर प्रियंका, बोर्ड लगा हुआ है। और बिहार में कोई ग्रामीण महिला तुम्हारे पास आती है और तुमसे कहती है, दीदी मेरा काम ये कर दो, है ना? और जो पढ़ी लिखी होगी वो तुमको मैडम बोलेगी, और जो पढ़ी लिखी नहीं होगी दीदी बोलेगी। तो तुम्हारे पास इतना जो है हिंदुस्तान की संस्कृति का समझ होना चाहिए ताकि उनके मनोभाव को तुम समझ लो। ध्यान रखना, इंटरव्यू में इन चीज़ों को भी देखा जाता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है? चलो अब हम आगे बढ़ते हैं, ओके? लास्ट में क्या लिखोगे पैरा बदलने के बाद? संक्षेप में यह कहा जा सकता है, संक्षेप में यह कहा जा सकता है कि कि ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य, कि ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य कृषि में क्रांति लाना नहीं था, कृषि में क्रांति लाना नहीं था, बल्कि अपने राजनीतिक, बल्कि अपने राजनीतिक, प्रशासनिक, आर्थिक हितों को पूरा करना था, आर्थिक हितों को पूरा करना था, आर्थिक हितों को पूरा करना था।
यदि ऐसा नहीं होता, लिखिए, यदि ऐसा नहीं होता, यदि ऐसा नहीं होता तो अठारह सौ उनसठ साठ में नील विद्रोह बंगाल बंगाल, नादिया जिला, नादिया डिस्ट्रिक्ट, नादिया डिस्ट्रिक्ट, अठारह सौ बहत्तर, सॉरी तिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर, पबना विद्रोह, बंगाल, क्यों होता, क्यों होता, क्यों होता? अब यहाँ पर एक प्रश्न लिखिए आप, क्वेश्चन लिखिए आप, क्वेश्चन लिखिए। Examine the truth behind the physiocratic theory. Examine the truth behind the physiocratic theory in the context of, in the context of permanent, permanent settlement, permanent settlement. 150 शब्द, 150 शब्द, इसका हिंदी लिख लीजिए। Examine the truth behind the physiocratic theory in context of permanent settlement. लिखिए, अस्थायी बंदोबस्त के संदर्भ में, अस्थायी बंदोबस्त के संदर्भ में प्रचलित अस्थाई बंदोबस्त के संदर्भ में प्रचलित प्रकृतिवादी विचारधारा, प्रकृतिवादी विचारधारा, प्रकृतिवादी विचारधारा की सच्चाइयों को, की सच्चाइयों को, प्रकृतिवादी विचारधारा की सच्चाइयों की को परीक्षण कीजिए, सच्चाइयों का परीक्षण कीजिए, का लिखिएगा, का परीक्षण कीजिए, सच्चाइयों का परीक्षण कीजिए, का परीक्षण कीजिए। 150 शब्द, 150 वर्ड्स। एक सवाल बन गया आपके पास। अब मैं लेता हूं दूसरा विचारधारा। दूसरा, दूसरा विचारधारा, ब्रिटिश सरकार ने कहा कि अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त को लागू करने के पीछे, लागू करने के पीछे स्थानीय परंपराओं को, परंपराओं को ध्यान रखा गया, ध्यान रखा गया। यह भी सरकार का तर्क है। सरकार के कुछ अधिकारियों ने कहा कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा में, बंगाल, बिहार, उड़ीसा में बीबीओ में अस्थाई बंदोबस्त को इसलिए लागू किया गया क्योंकि हम लोगों ने यहां की स्थानीय परंपराओं को हमने सम्मान किया। का मतलब ये कि सरकार कहती है कि यहां जमींदार भूमि का मालिक था और इसलिए हमने जमींदार को ही भूमि का मालिक बना दिया। यानी सरकार कहती है कि चूंकि जमींदार वर्ग भूमि का मालिक है, इसलिए सरकार जमींदारों को ही जमींदारों को ही भूमि का मालिक मान लिया, भूमि का मालिक मान लिया, मालिक मान लिया। इसलिए सरकार जमींदारों को ही भूमि का मालिक मान लिया। लेकिन यह तर्क गलत है, यह तर्क बिल्कुल गलत है, क्योंकि वास्तव में ब्रिटिश सरकार ने अस्थाई बंदोबस्त के प्रतिपादन में स्थानीय परंपराओं का सम्मान नहीं किया, उनका सम्मान नहीं किया, बल्कि उनका अवहेलना किया, उनका उल्लंघन किया। क्योंकि बिहार बंगाल के क्षेत्र में या पूरे भारत में जमींदार समस्त भूमि का मालिक नहीं होता था। जमींदार समस्त भूमि का मालिक नहीं होता था। प्राचीन काल से जमींदार was never the owner of the whole lands. Example मैं देता हूं आपको, देखिए, मान लीजिए एक जनपद है, ये जनपद हो गया, उसका नाम मान लीजिए इलाहाबाद, इलाहाबाद जनपद है, डिस्ट्रिक्ट है इलाहाबाद, और यहां पर ये जमीन है, यहां पर भूमि है, इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट में ये भूमि है, इसमें कई गांव हैं, इसमें कई गांव हैं। अब इसमें क्या होता था कि मान लीजिए ये हो गया एक हजार बीघा, ये भूमि जो है एक हजार बीघा हो गया, ठीक है, और यहां से लेकर के और यहां तक ये मान लीजिए पांच हजार बीघा हो गया, पांच हजार बीघा हो गया। और ये जमीन जो है मान के चलिए कि लगभग 200 बीघा हो गया, 200 बीघा या 500 बीघा हो। अब समझिए, ये जो 1000 बीघा है, इसका मालिक कौन है? जमींदार। यहाँ के मालिक जमींदार हो गए, इसमें कई जमींदार हैं। यहाँ का मालिक 1000 बीघा जो है जमींदारों के हाथ में है और ये भूमि उनका अपना है, निजी है। ये जो 5000 जमीन है वह गाँव वालों का है, ये ग्रामीण भूमि है, ये ग्रामीण भूमि भूमि है। ये क्या है? ग्रामीण भूमि है। इस भूमि का मालिक कौन है? जो खेती करता है, किसान है और ग्राम पंचायत है, और ग्राम पंचायत है। जो खेती करता है वो किसान है और प्लस ग्राम पंचायत है, राइट। ये जमीन जो है इसको कहते हैं सार्वजनिक भूमि, पब्लिक लैंड कहते हैं। इसको कहते हैं सार्वजनिक, सार्वजनिक भूमि कहते हैं, सार्वजनिक भूमि कहते हैं। ये भूमि क्या है? पब्लिक लैंड है, जिस पर अधिकार किसका है? राज्य का है। इस पर अधिकार किसका है? राजा का है, राज्य का है। अब देखिए, अब ये सरकार है, ये गवर्नमेंट है, ठीक है। ब्रिटिश काल से पहले क्या होता था, समझिए बातों को, तब आपको समझ में आएगा। ब्रिटिश काल से पहले क्या होता था, जब यहाँ पर मुगल शासक थे, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, वो सब थे, या दिल्ली के सुल्तान हो गए, अलाउद्दीन हो गया, तुगलक हो गया, फिरोज शाह तुगलक हो गया, वो हो गए, शेर शाह हो गया। इसके पहले क्या होता था कि शेर शाह सूरी, ये शेर शाह है या अकबर है, इन दोनों ने जमींदार से कहा, इन दोनों ने जमींदार से कहा कि सुनो भाई, यहाँ पाँच हजार बीघा जमीन है, और इस पाँच हज़ार बीघा ज़मीन से लगभग दो करोड़, लगभग साल में दो करोड़ जो है हमें रेवेन्यू प्राप्त होता है। साल में दो करोड़ हमें रेवेन्यू प्राप्त होता है। हमने ऐसा आकलन किया है। कौन कहा? शेरशाह अकबर कहा। किससे कहा? जमींदारों से। और तुम्हें उस ज़मीन से उत्पादन के आधार पर, उत्पादन के आधार पर, सिंचाई के साधनों के आधार पर, तीन बात, उत्पादन के आधार पर, नंबर वन, उस लैंड का जो कैटेगरी है उसके आधार पर उत्तम लैंड है, खराब लैंड है या मध्यम लैंड है। कौन कहता है? शेरशाह कहता है कि लैंड के प्रकार नंबर वन, उत्पादकता उत्पादकता नंबर टू, बाज़ार मूल्य नंबर थ्री, सिंचाई नंबर फोर, इनके आधार पर तुम्हें वहाँ के किसानों से वन बाई थ्री वसूल करना है। कितना? वन बाई थ्री। इस पाँच हज़ार बीघा में से तुम्हें वन बाई थ्री वसूल करना है और वो सारा पैसा मुझे देना है। कौन कहता है? शेरशाह। उसके एवज में हम दो काम करेंगे। नंबर वन, जो तुम्हारा ज़मीन है एक हज़ार, उसमें हमको तुमको छूट दे देंगे। एक हज़ार में से जो तुम रेवेन्यू देते हो उसमें तुमको हम कंसेशन देंगे। नंबर वन, और यहाँ तुमने वसूली में मेहनत किया है उसके लिए हम तुमको अलग से पुरस्कार देंगे, यानी कुछ तुमको हम पैसा देंगे। ये तरीका था किसका? ब्रिटिश काल से पहले का तरीका। मीन्स पॉइंट क्लियर है, मीन्स समझिए, इसका मतलब हुआ कि बिफोर ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश सरकार से पहले ये जमींदार है, जमींदार was merely a collector of land revenue on behalf of the government. He was not The owner of all these five thousand lands of village, इसका साफ निष्कर्ष है कि कॉर्नवालिस तुमसे तुम्हारे आने से पहले, कॉर्नवालिस लिसन मी, मुझे सुनो, तुम्हारे आने से पहले भी जमींदार था, तुम्हारे आने से पहले भी जमींदार था, but he was collector only, not the owner. वह केवल कलेक्टर था, ओनर नहीं था। ओनर था लेकिन केवल एक हजार बीघा का ओनर था, केवल और केवल एक हजार बीघा का he was owner. But now you made them the owner of not only one thousand but five thousand. तुम लोग उसे केवल एक हजार तो था ही उसका, तुम लोगों ने पाँच हजार जमीन का मालिक बना दिया। और जो आज से पाँच सौ साल पहले, यानी हिंदुस्तान का जब बादशाह अकबर हुआ करता था, उस समय भी ये जमीन मेरी थी। अकबर के सारे बच्चे हुए उस समय भी जमीन मेरी थी। But once you came to India, जब से तुम आए वो जमीन मेरे हाथ से निकल गया और तुमने उसको दे दिया जो पहले मेरे घर पर आता था, only to collect the taxes. केवल आता था, पानी पीता था और कहता था भैया मैं आया हूँ आपसे माल गुजारी लेने, आपसे आया हूँ रेवेन्यू लेने, सरकार ने भेजा है। कितना हुआ भैया? इतना हुआ, ठीक है जाइए, आज नहीं है कल दे देंगे, ठीक है भैया। अब, अब आता है तो खटिया पर बैठता है, अब मुझे कहता है नीचे बैठ जा, और इसके बाद पान खाता है, घोड़ा खड़ा होता है और साथ में कुछ लठियल भी लेकर आता है, लठिया लाठी वाला। क्यों? कहता है कि वी आर द ओनर, हम ओनर हैं, and you are my subordinate, और तुम मेरा अधीनस्थ हो, यू आर नॉट इंडिपेंडेंट, तुम स्वतंत्र नहीं हो, क्योंकि सरकार के दस्तावेज में not you, I am the owner. सोचिए ये चीज है, राइट। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम, यानी कि आप निष्कर्ष जान गए होंगे इसको हम संक्षेप में बता देते हैं कि जो परंपरा का तर्क है वो गलत है। जो परंपरा का तर्क है वो गलत है क्योंकि ब्रिटिश सरकार ने भारत में स्थानीय परंपराओं को सम्मान नहीं दिया, बल्कि अपने उद्देश्य के आपूर्ति हेतु एक नई परंपरा का क्या सूत्रपात किया, एक नई परंपरा को जन्म दिया। पहले से नहीं, एक नई परंपरा को जन्म कि जो मालिक है उसको हटा दो, जो मालिक नहीं उसको बना दो। ये हमारा दूसरा विचारधारा था। ठीक है, आपने लिखा भी होगा। अब मैं लेता हूँ तीसरा, व्यवहारिक, यानी व्यवहारिक विचारधारा। ये तीसरा है व्यवहारिक विचारधारा। इसमें क्या तर्क है? ब्रिटिश सरकार कहती है कि अस्थाई बंदोबस्त को इसलिए लागू किया गया, अस्थाई बंदोबस्त को इसलिए लागू किया गया ताकि नंबर वन, सरकार को पता रहे, सरकार को पता रहे उसे कितना प्राप्त करना है, उसे कितना प्राप्त करना है। जमींदार को पता रहे, जमींदार को पता रहे उसे कितना वसूल करना है, उसे कितना वसूल करना है। और नंबर थ्री, किसान को पता रहे, किसान को पता रहे उसे कितना देना है, उसे कितना देना है, उसे कितना देना है। ये ब्रिटिश सरकार कहती है कि यह व्यवहारिक विचारधारा है इस पद्धति के लागू करने के पीछे कि सरकार को पता रहे हमें कितना लेना है, 89% लेना है, जमींदार को पता रहे कितना वसूलना है और किसान को पता रहे हमें कितना देना है।
ठीक है, पैरा बदल करके लिखिए, सच्चाई तो यह है, सच्चाई तो यह है कि सरकार को पता तो है, सच्चाई तो यह है कि सरकार को पता है कि उसे 89 परसेंट लेना है, सरकार को पता है कि उसे 89 परसेंट लेना है, उसे 89 परसेंट लेना है, लेकिन लेकिन सरकार ने यह तय नहीं किया, लेकिन सरकार ने यह परिभाषित नहीं किया, लेकिन सरकार ने यह परिभाषित नहीं किया कि जमींदारों की कि किसानों से जमींदार कितना वसूल करेगा, लेकिन सरकार ने यह परिभाषित नहीं किया कि किसानों से जमींदार कितना रेवेन्यू वसूल करेगा, जिसका परिणाम हुआ, जिसका परिणाम हुआ, जिसका परिणाम हुआ कि जमींदारों के द्वारा किसानों का शोषण किया गया, जिसका परिणाम हुआ कि जमींदारों के द्वारा किसानों का शोषण किया गया, जमींदारों के द्वारा किसानों का शोषण किया गया। ठीक है, पैरा बदल करके संक्षेप में, संक्षेप में अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त का संबंध प्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष रूप से उसकी साम्राज्यवादी हितों से जुड़ा था, उसकी साम्राज्यवादी हितों से जुड़ा था, उसके साम्राज्यवादी हितों से जुड़ा था। जैसे नंबर वन, जैसे नंबर वन, जैसे नंबर वन राजनीतिक, जैसे नंबर वन राजनीतिक, जैसे नंबर वन राजनीतिक लिखिए, कॉर्नवालिस ने, कॉर्नवालिस ने जमींदारों को जमींदारों को भूमि का मालिक बनाकर, जमींदारों को भूमि का मालिक बनाकर उनके हितों को ब्रिटिश कंपनी के हितों से जोड़ दिया। जमींदारों को भूमि का मालिक बनाकर उन्हें ब्रिटिश कंपनी का समर्थक बना दिया। इसे ही लिख लीजिए, उसे ब्रिटिश साम्राज्य का समर्थक बना दिया, उसे ब्रिटिश साम्राज्य का समर्थक बना दिया। और, और किसानों के नजर में, और किसानों के नजर में ब्रिटिश सरकार और किसानों के नजर में ब्रिटिश सरकार एक सम्मान, एक सम्मानजनक, एक सम्मानजनक छवि को, एक सम्मानजनक छवि को बनाए रखने का योजना बना लिया। एक सम्मानजनक छवि को बनाए रखने में सफलता प्राप्त कर लिया। एक सम्मानजनक छवि को बनाए रखने में सफलता अर्जित कर लिया। जैसे, जैसे 1873 में, 1873 में, 1873 में पबना विद्रोह में, पबना किसान विद्रोह में, विद्रोह में किसानों ने, किसानों ने अपने आप को महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया के रैयत, किसानों ने अपने आप को महारानी विक्टोरिया, का रैयत बताया, का रैयत बताया, महारानी विक्टोरिया का रैयत बताया। बच्चों, ये शब्द जो है रैयत, इस रैयत का मतलब होता है किसान। जो रैयत शब्द है, इस रैयत का मतलब होता है किसान। अपने आप को महारानी विक्टोरिया का रैयत बताया। महारानी विक्टोरिया का रैयत का मतलब कि हम उनका किसान है। नंबर टू लिखिए, फिर समझा देंगे। नंबर टू, नंबर टू, आर्थिक, आर्थिक, आर्थिक। ब्रिटिश सरकार की आय निश्चित हो गई। ब्रिटिश सरकार की आय निश्चित हो गई। ब्रिटिश सरकार की आय निश्चित हो गई। नंबर थ्री, प्रशासनिक, प्रशासनिक। ब्रिटिश सरकार के कर्मचारी, ब्रिटिश सरकार के कर्मचारी बार बार रेवेन्यू की वसूली, ब्रिटिश सरकार के कर्मचारी बार बार रेवेन्यू की वसूली, उनका आकलन, बार बार राजस्व की वसूली, उनका आकलन आदि आदि दायित्वों से मुक्त हो गए, आदि दायित्वों से मुक्त हो गए, आदि दायित्वों से मुक्त हो गए एवं अन्य प्रशासनिक कार्य में लग गए। दायित्वों से मुक्त होकर अन्य प्रशासनिक कार्यों में लग गए, अन्य प्रशासनिक कार्यों में लग गए। यह एक प्रश्न लिखिए, यह एक क्वेश्चन लिखिए। The permanent settlement was designed to strengthen, strengthen the foundation of British Empire rather than rather rather than creating a creating an agricultural revolution in Bengal. In Bengal. जल्दी से लिखिए। The permanent settlement, the permanent settlement was designed to strengthen the foundation of the British Empire rather than creating an agricultural revolution in Bengal. लिखिए, अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त मुख्य रूप से भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के नींव को, ब्रिटिश साम्राज्य की नींव को मजबूत करने के उद्देश्य से प्रेरित था, उद्देश्य से निर्देशित था, निर्देशित था, न कि, न कि बंगाल में कृषि क्रांति के लिए, न कि बंगाल में कृषि क्रांति के लिए, न कि बंगाल में कृषि क्रांति के लिए, न कि बंगाल में कृषि क्रांति के लिए। यानी बच्चों, हम लोग अस्थाई बंदोबस्त के पीछे क्या-क्या उद्देश्य है, क्या-क्या विचारधारा है, इन सब के बारे में हम लोगों ने एक तरह से सूचना प्राप्त कर लिया। अब मैं अगला मुद्दा लेता हूं, अस्थाई बंदोबस्त की विशेषताएं। नोट कीजिए, अस्थाई बंदोबस्त की विशेषताएं।
की विशेषताएँ, अस्थाई बंदोबस्त की विशेषताएँ, अस्थाई बंदोबस्त की विशेषताएँ। सबसे पहला पॉइंट लिखिए, सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट, इस पद्धति में, इस पद्धति में भू राजस्व का प्रबंधन, का प्रबंधन सरकार तथा जमींदार, सरकार तथा जमींदारों के बीच हुआ, सरकार तथा जमींदारों के बीच हुआ, सरकार तथा जमींदारों के बीच हुआ। यानी जमींदार को, जमींदार को जमीन का मालिक बनाया गया, जमीन का मालिक बनाया गया तथा उसे ही भू राजस्व संग्रह तथा सरकार के पास जमा करने का उत्तरदायी, जमा करने के लिए, जमा करने के लिए उत्तरदायी बनाया गया, जमा करने के लिए उत्तरदायी बनाया गया। आराम से भू राजस्व का प्रबंधन सरकार तथा जमींदारों के बीच हुआ। जमीन का मालिक जमींदारों को बनाया गया तथा उसे ही भू राजस्व संग्रह तथा सरकार के पास जमा करने के लिए उत्तरदायी माना गया। दूसरा पॉइंट, दूसरा, कुल राजस्व संग्रह में से, कुल भू राजस्व संग्रह में से, संग्रह में से सरकार का हिस्सा 89 परसेंट और जमींदारों की हिस्सा, जमींदारों की हिस्सा 11 परसेंट निर्धारित किया गया। कुल भू राजस्व संग्रह में से सरकार का हिस्सा 89 परसेंट और जमींदारों का हिस्सा 11 परसेंट निर्धारित किया गया। 11 परसेंट निर्धारित किया गया। ठीक है। तीसरा पॉइंट, तीसरा थोड़ा फास्ट लिखिए। यह पद्धति, यह पद्धति समय समय पर परिवर्तनशील न होकर, समय समय पर परिवर्तनशील न होकर अस्थाई मानी गई, अस्थाई मानी गई। यह पद्धति टेम्पररी ना मान करके अस्थाई मानी गई। नेक्स्ट, इस पद्धति में, इस पद्धति में भूमि को क्रय, विक्रय अथवा गिरवी रखने, गिरवी रखने का वस्तु बना दिया गया, गिरवी रखने का वस्तु बना दिया गया। इस पद्धति में जमीन को क्रय करना, विक्रय करना या उसे गिरवी रखने का वस्तु बना दिया गया। नेक्स्ट, इस पद्धति में समय पर वसूली करने के लिए, समय पर वसूली करने के लिए सूर्यास्त का सिद्धांत, सूर्यास्त का सिद्धांत ब्रैकेट में सनसेट लॉ, सनसेट लॉ को लागू किया गया। सूर्यास्त का सिद्धांत ब्रैकेट में सनसेट लॉ को लागू किया गया, को लागू किया गया। ठीक है, ये जो है आपका अस्थाई बंदोबस्त की मुख्य विशेषताएँ हैं। ठीक है, यानी इस पद्धति को अस्थाई बनाया गया। जमीन का मालिक कौन? जमींदार। वसूल कौन करेगा? जमींदार। सरकार के पास जमा कौन करेगा? जमींदार। कितना हिस्सा लेगा? ग्यारह परसेंट। सरकार को देगा एटी नाइन परसेंट। और जमीन को बेचने का, गिरवी रखने का और खरीदने का अधिकार भी दिया गया। ठीक है, यदि कोई किसान, यदि कोई किसान, ज्योति सनसेट लॉ का मतलब होता है, बताता हूँ, यदि कोई किसान समय पर रेवेन्यू नहीं चुकाता है तो जमींदार उस किसान को कंपेल करेगा कि वह अपनी जमीन को बेचकर गिरवी रख करके पैसा उसे दे। ध्यान देना, क्योंकि अब उसका मालिक कौन है? अब मालिक है जमींदार। किसान उस जमीन का तब तक मालिक है जब तक कि वह खेती करता है और उस खेती में से एक हिस्सा जमींदार को देता है। जिस दिन किसान हिस्सा देना बंद कर देगा उस दिन उस जमीन से उसको हटा दिया जाएगा। ध्यान देना। अब ज्योति ने सवाल किया sunset law. Jyoti, sunset law का मतलब होता है, सूर्यास्त का मतलब होता है कि मान लो आज नौ तारीख है, ज्योति ध्यान देना, आज नौ दिसंबर है, ठीक है बेटे, जरा ध्यान देना, नौ दिसंबर है, नाइन दिसंबर। ज्योति बेटे जरा ध्यान देना। अब मान लो कि पहले से सरकार और जमींदार से तुम्हारा एग्रीमेंट है, ज्योति तुम्हारा एग्रीमेंट है, क्या एग्रीमेंट है कि नौ तारीख को हम रेंट चुकाएँगे। ज्योति तुमने कहा कि नौ तारीख को इस जमीन का रेंट हम चुकाएँगे। इसका रेंट कितना है? मान लो पाँच हजार है। इस पाँच हजार को तुमने कहा कि नौ तारीख को हम चुका देंगे, ठीक है। अब ध्यान दो, यानी ये भगवान सूरज हो गए, सन हो गए, यानी नौ तारीख को जब तक सूर्य सूर्य सूर्यास्त नहीं होता है, जब तक सन सेट नहीं करता है, तब तक इस ज़मीन का मालिक तुम हो। यदि तुमने सूर्य के अस्त होने से पहले इस रेवेन्यू को नहीं चुकाया तो तुम्हें इस ज़मीन से हटा दिया जा सकता है। इसको कहते हैं सनसेट लॉ कहते हैं। समझ गई? सनसेट लॉ का मतलब होता है कि जिस तारीख को आपने रेवेन्यू देने का वायदा किया है, यदि आप फेल करते हैं तो आपके ज़मीन को नीलाम कर दिया जाएगा। इसको इसलिए बनाया गया ज्योति, ताकि तुम भयभीत रहो कि नहीं, हमको कहीं से भी ये पैसा ला करके सरकार को देना है, नहीं तो हमें इस ज़मीन से हाथ धोना पड़ सकता है। ठीक है? तो चलो आज का मेरा सेवा यहीं पर समाप्त होता है और कल से हम लोग पुनः अस्थाई बंदोबस्त के प्रभाव के बारे में पहले पढ़ेंगे और उसके तत्पश्चात जो है हम लोग रैयतवाड़ी को और महलवाड़ी को हम लोग आगे बढ़ाएँगे। दूसरी बात कि क्लास को थोड़ा और हम लोग फास्ट करें ताकि थोड़ा जल्दी खत्म हो। ठीक है ना? हाँ ठीक है। ओके तो चलो क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। हाँ आंसर हम देख के भेज देंगे, थोड़ा इधर एंगेजमेंट ज़्यादा था इसलिए नहीं देख पाए। ठीक है? Okay thank you thank you बच्चों have a nice day God bless you.